Hello and welcome to my imperfect diaries friends. आज मैं एक और एक्सपेरिमेंट शेयर करने वाली हूँ इस वीडियो में, प्लीज़ बने रहिए मेरे साथ एंड तक। आज मैं शेयर करने वाली हूँ मेरा फर्स्ट क्राफ्ट्स का online shopping experience from Itsy Bitsy. तो I have ordered a few things from them. हम देखेंगे हमने क्या क्या लिया है और उन्हें हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो ये था मेरा पैकेट पूरा का पूरा। मैंने कुछ वैरायटीज़ में शॉपिंग किया है। पैकेजिंग वाइज उतना ठीक नहीं था, लेकिन उतना बुरा भी नहीं था because rainy season है और उन्होंने बहुत अच्छे से पॉलीथीन में रैप करके दिया है so that nothing gets damaged. और बस मैंने कुछ वैरायटीज़ के चीज़ें वैरायटी के चीज़ें लिए हैं from different class of materials. तो सबसे पहला ये है हमारा एक क्विलिंग का सेट है, क्विलिंग पेपर्स का सेट है। ये बहुत फाइन है, बहुत थिन है, तो इसमें आप कुछ बना रहे हो, कुछ थिन, कुछ डेलिकेट फ्लावर्स बनाओगे, कुछ डेलिकेट पीसेस भी बना सकते हो, इतने थिन है। और ये सेकंड है, ये टैग्स हैं जो चॉक बोर्ड जैसा टैग्स है। आप कुछ बनाते हो, कोई गिफ्ट देते हो किसी को, तो आप आराम से ये जो ब्लैक पोर्शन है इसमें अपना मैसेज लिख सकते हो और ये टैग की तरह यूज़ कर सकते हो। बहुत क्यूट लगा था मुझे ये, मैंने ये सब पहली बार लिया है। और ये कुछ स्टिकर्स का सेट है, ये एक्चुअली शायद it wasn't planned but ये ले लिया है मैंने। अभी देखते हैं आगे कैसे यूज़ करेंगे। ये एक baby boy I mean good news वाला एक स्टिकर का सेट है और ज़रूर यूज़ करेंगे इसे आगे। और मेन चीज़ें हैं, मैंने कुछ Deco transfer sheets लिए हैं। तो ये ऐसा है एक I mean feminine stickers हैं, ये कुछ फ्लोरल हैं, कुछ गर्ल के पिक्चर्स हैं। आज हम ये यूज़ करके देखेंगे। हम आ, मैं एक bottle art शेयर करने वाली हूँ इसी वीडियो में, तो प्लीज़ बने रहिए एंड तक वीडियो के। इसको हम कैसे यूज़ कर सकते हैं, जो पोर्शन हमें चाहिए हम वो पोर्शन कट करके बाकी, ताकि बाकी कोई भी पोर्शन को, कोई भी पिक्चर्स को कोई हार्म ना हो, वैसे ही इसे यूज़ करते हैं। ये थर्ड चीज़ है, मैंने कुछ रैपिंग पेपर्स लिए हैं। ये you can use these as wrapping papers और as I mean in any craft work. की छोटी छोटी बूटियां हैं इनमें, uh, इससे बहुत प्यारी प्यारी सी चीज़ें आप बना सकते हो, बहुत अच्छे से सुंदर से क्राफ्ट्स बना सकते हो। उसके बाद आते हैं, ये एक हमारा एक फिलामेंट पेपर है। I mean this is thinner than the usual A four size paper, so you can directly paste it. ये नॉर्मल uh, जो हमारे decoupage के पेपर्स होते हैं ना, उनसे थोड़े थिक होते हैं, लेकिन ए फोर साइज पेपर से थोड़े लाइट होते हैं। So this is this design, I mean tea time design है ये। इंग्लिश, काफ़ी इंग्लिश सा वाइब देता है ये। सो आई मुझे ये बहुत पसंद आया तो मैंने ये लिया है। और आगे सिर्फ ये सिंगल ही फिलामेंट पेपर है, आगे मैंने कुछ और transfer sheets लिए हैं। ये भी एक ट्रांसफ़र शीट है, इसमें ऐसे बर्ड के डिज़ाइंस हैं। इसको भी हम कोई भी एक्चुअली ये कोई भी सरफेस पे भी काम कर सकते हैं, और पेपर पे भी काम करते हैं, ये प्लास्टिक पे, ग्लास पे, किसी भी चीज़ पे काम करते हैं। ये कुछ एक ब्लैक, पूरा ब्लैक बैकग्राउंड का ट्रांसफ़र शीट है। मैंने इस बार कुछ इंग्लिश वाइब्स जैसा ऑर्डर किया है, कुछ दिमाग में रख के ही ऑर्डर किया है, तो आगे ज़रूर शेयर करूँगी इन सबको मैं कैसे शेयर करती हूँ। ये एक इंडियन एथनिक स्टिकर्स हैं, गणपति जी का स्टिकर्स है, तो ये भी हम देखेंगे हम कैसे यूज़ कर रहे हैं। तो चलिए सबसे पहले आज देखते हैं एक bottle art. तो bottle art बनाने के लिए मैंने ये गर्ल वाला स्टिकर लिया है। इसे हम जो पोर्शन हमें चाहिए, this does not this did not be perfect, तो जो पोर्शन, जो स्टिकर का जो पोर्शन हमें चाहिए हम उसको आराम से एकदम ध्यान से कट कर लेंगे। तो मैंने ये गर्ल का पोर्शन और कुछ फ्लावर्स कट कर लिए हैं। इनको हम पहले प्लेस करके देखेंगे बॉटल का आ, कोई भी सरफेस जिसमें हम स्टिक करने वाले हैं वो सरफेस पे पहले स्टिक करके देखेंगे, प्लेस करके देखेंगे कहाँ पे हमें कौन सा स्टिकर प्लेस करना है। इस ये बहुत इजी टू यूज़ इसलिए है क्योंकि इसके ऊपर एक बहुत पतला सा फिलामेंट, I mean एक पॉलीथीन, एक प्रोटेक्टिव कवरिंग दिया हुआ है। तो आप वो कवरिंग को आराम से हल्के हाथ से हटा दीजिए एंड then upside down, मतलब जो पोर्शन आपका कलर दिख रहा है उसको प्लेस कर दिए नीचे में, और अच्छे से इसको बिना कोई बबल्स के, बिना कोई हड़बड़ी के आराम से इसको प्लेस कर दीजिए आपके सरफेस पे। और कोई भी स्पंज या फिर ब्रश के हेल्प से पानी को डैप कर दीजिए, नॉर्मल टैप वाटर डैप कर दीजिए। वो थोड़ा सा दो सेकंड आप उसको छोड़ दीजिए, वो भीग जाएगा और हल्के हाथ से वो ऊपर का पेपर आप स्लाइड कर लीजिए। ये हो गया आपका ट्रांसफ़र हो चुका। ये स्टिकर को सेव करने के लिए आप उस पर मॉड पॉज लगा दीजिए और टाडा, रेडी हो गया आपका एक सुंदर सा bottle art. इजी था ना, बहुत इजी था। तो फ्रेंड्स ज़रूर बताइए ये सुपर इजी bottle art कैसा लगा, और आपको कुछ शॉपिंग भी करना है तो बेझिझक आप itsy bitsy से शॉपिंग भी कर सकते हो। और अगर मेरे इस चैनल पे नए हो, पहली बार आए हो तो thank you for stopping by, and अच्छा लगा है तो please consider subscribing. Thank you for watching.